हालो डियर स्टुडेंट्स वेल्कम टो और यूटूब चैनल अडिको नर्सिंग क्लास आज की हमारी क्रेश कोर्स की क्लास है और इस क्लास में कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट डिसक्स करेंगे जो कि हमारी लेबरेटरी वैलियू से फिर लेटेड होंगे और यह सारे लुक्सरानाम क्यों प्रेटर था फिरीन इंवेस्टीकेशन है जाते ही सबसे पहले सिबसे फोई डॉक्तर होता हूं फॉरे लियूट्टर होता है वह लिए देता है ठीक है तो सीबसे में क्यामन पूरे ब्लडट के अंदर, complete blood के अंदर, cbc हमें क्या बताती है, complete cell count, complete cells count बता देती है, complete blood count के अंदर, जो भी blood के अंदर, जो भी cells पाई जाती है, वो सारी cells का हमें, वो different type की जो भी cells होंगी, जैसे कि, rbc, wbc, and their types, and their, wbc कि जो types हैं, उन के बारे में, साथ की साथ, platelets, platelets के बारे में,के पना पाता लग जाता है, तो यह सारी चीजे bron, जनके बारे में हम क्या कर सकते है, cbc के जानकरी प्राप्त कर सकते हैं, ponex ने थेकते हैं कि cbc से कुछ important key point कौन कौन से, तो key point की बात करूं students, CBC से related key points की अगर मैं बात करूं तो first one है कि WBC first one है कि WBC increased due to the infection, leukemia and use of steroids कि WBC का जो count होता है ये एक important ये point है कि WBC का जो count होता है वो क्या होता है वो increase हो जाता है in case of, कब increase हो जाता है? in case of infection, in case of infection infection की case के अंदर WBC का count क्या हो जाएगा? in case of infection, leukemia is not a blood cancer blood cancer, blood cancer के अंदर क्या होता है? immature cells का count बढ़ जाता है immature cells होती है उनका count हो बढ़ जाता है immature blood cells का count हो क्या हो जाता है stress increase हो जाता है तो वो condition क्या कहलाती है? आपकी leukemia and use of steroids और steroids के excessive use की वज़े से भी हो सकता है ठीक है आपकी blood के अंदर WBC का count बढ़ सकता है यहां से आप लोगों के लिए एक MC क्यों आ सकता है कि normally infection का सब को बता होता है यूदिके यह अंदर भी लोगों को idea हो जाता है but in case of steroids ठीक है? MC क्यों हो सकता है कि steroid prolonged use of prolonged use of steroids can cause increase in WBC count यह आप लोगों पे लिए क्या आ सकता है students एक MC क्यों आ सकता है तो इसको याद रखिएगा prolonged use of steroids क्यों वज़े से क्या हो सकता है WBC का count हो increase हो जाए क्योंकि यह क्या करता है immunity को suppress कर देता है suppress कर देगा तो WBC उसको उपना number वो बढ़ाना पड़ेगा ताकि वो क्या कर सके infection के against the fight कर सके next point की बात करनो next point है कि platelets are decreased due to the splenomygely splenomygely की वज़े से क्या हो जाते है platelets से वो क्या हो जाते है decrease हो जाते है an immune an immune thrombocytopenia purpura यह एक blood disorder होता है immune thrombocytopropura immune thrombocytic purpura यह क्या होता है blood disorder होता है तो इसमें देखिएगा student इसमें है सफसे पहले splenomygely तो splenomygely की अगर में बात करूँ splenomygely का मतलब क्या होता है splenomygely का मतलब होता है enlargement of spleen enlargement of spleen spleen का क्या हो जाता है enlargement यहाँ पर आप लोगों पे लिए MCQ बनता है MCQ बनता है कि splenomygely का मतलब क्या होता है what is the meaning of splenomygely ठीक है what is meaning of splenomygely splenomygely का क्या मतलब होता है यहाँ पर यह आप से पूछा जा सकता splenomygely का मतलब क्या होता है student splenomygely का मतलब होता है enlargement of skin enlargement of screen enlargement of screen का मतलब है splen की जो साइज हो क्या हो जाती है increase हो जाती है कैसे भी infection हो कैसे भी utological factor के बाद जैसे next one आता है आपका immune thrombocytic पुरपुरपुरा immune thrombocytic cytopenia पुरपुरपुरा इस पुरपुरपुरपुरपुरा इस पुरपुरपुरा यहां एक ब्लेड डिसोरटर है इस नोगे इस ब्लेड डिसोरटर है प्लेड काउंट्ट रेक्स कंडिशन के अंदर decrease हो रहा है प्लेड का कंडिशन के इस पुरपुरपुरपुरा आपके spleenomegaly के अंदर याद रखना बहुत बार यहां पे कुशन देखने को मिलेगा कि spleenomegaly के वज़े से क्या हो रहा है platelets का जो count है क्या हो जाता сов के साथ में हम अंजते के साथ ऊंगुन इन के सारा ग nhौद चैनल cuando पर फूरे यह चांट को टी 놈 करेती स्माट करते हैं अचस्फ। सबस्क्राइब इंदर एंड हेंड हैं अन्रेमेया और हम्रेज की कोणिशन के अन्र आरबीसी precaution की हैं किक्रीज होता है का ऐसा कई ज्यौ राहती है, और जुश को सकता है है या रहे बाबेसी इस ट्रक्शन. जाता हूँ, destruction जाते हूँ, मतलब होगे हूँ, more destruction, more destruction हो सकता है, decrease production, production decrease हो रहा हूँ, excess blood loss, ठीक है, तो पो सकता है, इन conditions के अंदर, ठीक है, यह पो सकता है, depressed bone marrow, bone marrow depression, bone marrow depression, यह वो सारी condition, जिन condition के अंदर, hemoglobin और, ribc, δोनों का production हो कम हो जाता है, production कम हो जाता है, कहीं पे इनका destruction बढ़ जाता है, जिसके होगे हो जाता है, एन locks हो जाता है, फो एक क्षोनक के और ग्याम पर जाता है, hemoglobin और royal miracle, capable कम हो जाता है, broader world health organization के अंदर, either basketball, इंडिजवल के अंदर 11 ग्राम परडियल से अगर हीमोगलोबी नीचे अरल गर 11 ग्राम 12 ग्राम पर डियल इस लेवल से अगर किसी के अंदर हीमोगलोबी ने इश लेवल से कम है बेलो 11 से अगर कम है Уl teacher procedure considered किया जाएगा एनेमिय के अंदर hard considered in enemy उस individual को हम यह मानेंगे कि उस individual को क्या हो रख है इनेमिय हो रख है उस individual को क्या हो रख है एनेमिय हो रख है यह है important point जो कि complete blood count से related थे आहे हो पाप लोगों को समझ में आए हो, अगर किसी भी शुरू दो कोई ख़की पॉइंट में कोई डाउट है तो फूज आप क् र्टित ररॉप कॉमें रिन वंक्षण करूंगा क्यान प्रॉय्ट रने करम किया हुआ अविय्ट है नीज्ट हो मारा पॉइंट है रिन किंच्छिन के तो renal function test की बात करें, तो rule out the functions of kidney, kidney के function को rule out करने का काम करता है, mostly जो हमारी renal system है, renal system है, उसका main function क्या होता है, function of renal system के अगर में बात करूँ, renal function, renal function या renal system के function के अगर में बात करूँ, सबसे पहले होता है, filtration of blood, सबसे पहला तो होता है, filtration of blood, filtration of blood, ये क्या करता है, renal kidney क्या करती है, blood को filter करने का का काम करती है, means कि remove the waste products from the blood, ये क्या करती है, blood से जो भी waste products होती है, उनको क्या कर देती है, eliminate कर देती है, filter करके, ठीक है, next क्या function हो सकता है, next जिसका function हो सकता है, maintain the electrolyte balance, maintain electrolyte, maintain the electrolyte balance, ये electrolyte balance को maintain करने का काम करती है, जैसा कि हम सबने पढ़ रखा है, बहुत बार हमने, हमने नर्सिंग कोर्स के दोरान पढ़ाया, ये kidney क्या करती है, sodium, potassium, chloride, phosphorus, इन सब का क्या करती है, जरूरत के according, मतलब जितने need होती है, according to the need of body, according to the need of body, need of body के according ये क्या करती है, reabsorb कर लेती है, reabsorb, कहां से करेगी वहीं, reabsorb from renal tubules, renal tubules, renal tubules मतलब nephron, nephron के अंदर जो, loop of मेलने, proximal convoluted tubules होती है, distil convoluted tubules होती है, और electing duct होती है, वहां से जरूरत के according ये क्या करती है, पानी को, H2, water को, electrolytes को, जितने requirement होती है हमारी body, normal physiological functioning के लिए, उनको क्या करती है, ये, reabsorb कर लेती है, और reabsorb करके वापस circulation गेंदर रेकर आती है, और maintain रखने का काम करती है, साथ की साथ kidney क्या करती है, acid-base balance पर काम करती है, ये इक important function है kidney का acid-base balance, ये acid-base balance पर maintain करने का काम भी करती है, acid-base balance maintain का काम मतलब student, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँँगा, की रिनो सिस्टेम ये kidney work like a buffer system, kidney work like a buffer system, buffer system के जैसे काम करती है, buffer system का मतलब एक ऐसा system, यह kidney के अंदर एक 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 पिसी की present होती है, kidney का करती है, जरूत पढ़ने पर H प्लस आयन दे भी सकती है, और H प्लस आयन ले भी सकती है, अब यह acid-base million maintain करने का काम कैसे करेंगी, क्या पर देखना, यहाँ पर आप देखोगे, की sodium और potassium है, phosphoride है, phosphorous है, H2 है, kidney के अगरी according to the need of body to maintain the pH इने normal range, अब pH कितनी होती है, normal pH कितनी होती है ब्लड की, 7.35 से लेकर के 7.45, यह ब्लड की normal pH होती है, अब ब्लड की normal pH को maintain अकने के लिए kidney क्या करेंगी, की bicarbonate ions, HCO3- ions, HCO3- ions को क्या करेंगी, regulate करेंगी, अगर जदा हो रहा है, pH अगर बढ़ रही है, ठीकर pH अगर बढ़ रही है, तो bicarbonate जदे जदा निकालेगी, pH अगर कम हो रही है, तो bicarbonate को क्या करेंगी, वो रोक के retain करके रखते है, बाइकरबन हे टाइन के नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है अब लेड़ के अंदर 22 से लेकर के 28 मेक्यू पर लेटर Students इन सारी वैल्यूस को आपको याद रखना है और इनको थोड़ा सा कोरिलेट करके पढ़ाईए जैसे आज हम पढ़ रहे हैं लेकिन फिर भी हमने इसको थोड़ा सा डिसकस कर लिए तो यह एक है असोशियेटिव स्टडी और यह आपकी जो भी आप पढ़ रहे हो उसको मेमराइज करने में लंबे समय तक याद रखने में आपकी हेल्प करता है तो यह इस पर कार्शी क्रिटनी हमारी क्या करती है फंक्शन करती है नेक्स्ट हम बात करते है कि रीनल फेलियर बेडियो तेस अक्यूट टूबलार नेक्रोसिस अक्यूट टूबलार नेक्रोसिस ए टी एन यह बोला जाता है इस पो common cause of renal failure के most common cause होते हैं ठीक है अब ये बता दिया next है कि bicarbonate है इनका लेवल कितना होता नॉर्मल 22-28 एक मिली एक्विलेंट पर लिटर इनका लेवल होता है ब्लड यूरिया नाईट्रोजन है वो वह सेवन तुट्विटी मजी पर डियो लोटी इसले ब्लड यूरिय व्लेड कि यूरिय यह होती है आपके 45 कि व्लड यूरिया यहां ये वैस फॉडक्ट्ट्टॉट्स ओते हैं विकॉज अब मेटाबोलिज मेटाबोलिज ही होता है से यह के अंदर continuous यह उसके वज़े से यह क्या करती है यह जो waste product जैसे ही generate होते हैं तो body क्या गरती है उन waste products को क्या करना शुरू कर देती है creatinine serum creatinine तो creatinine बनता है हमारी muscles के वेस्ट प्रड़क्ट्स ओप मसल्स waste product of waste products of muscles metabolism muscles metabolism muscles के metabolism के दोरानी है सबसे ज़्यादा बनता है इस्टिकर ठीक है जी मसल्स metabolism के बनता है अब है कि serum creatinine की normal value होते 0.6 से लेकर के 1.3 2 कईयों में 2 भी मिलता है चुरुण ठीक है empty पर प्रडियर ठीक है तो यह इसकी normal value होती है यह भी यह क्या है renal function का indicator serum की रेटीन नहीं क्या है renal function indicator अगर serum की रेटीन नहीं बढ़ता जा रहा है इसका मतलब है कि आपकी क्रिणिय वह काम करना कम हो रही है और यह most common currently अभी यह सबसे जादा विमारी है वो चल रहे है renal failure की case बहुत जादा देके जा रहे है वह उरती जादा बढ़ते जा रहे है में एक स्टाम देखते हैं हमारा blood coagulation study blood coagulation studies blood coagulation studies का meaning क्यों blood coagulation studies का मतलब है इस हम क्या कर रहे है blood clotting blood clotting time को हम क्या कर रहे monitor कर रहे blood clotting time या blood coagulation physiology logic to blood coagulation functions blood coagulation function को हम क्या करते हैं blood coagulation studies के तरह monitor करते हैं जो भी test आप slide के अंदर देख रहे हो यह सारे test हम परफॉर्म करते हैं और हम यह देखते हैं कि हमारी body के अंदर पेशेंट की बोड़ी के अंदर जो blood है वो कितनी देर तक बैता है bleeding time कितना उसका clotting कितनी देर वे बनेगा उसका actuated partial thromboplast time कितना है और PTI आइनर उसका कितना है तो यह सारी चीजे हम देखते हैं और यह before surgery सब सब इंपोर्टेंट होता है कि before surgery most commonly before surgery most commonly monitor before surgery most commonly monitor before surgery surgery सो पहले सबस्वेदा वोनिटर के जाते हैं कि surgery के दोरान हम क्या करते हैं surgery के दौरार हम जाकरते हैं जो patient उसको क्या लगाते incisions लगाते और उन incisions की वज़े से क्या होता है तो उन incisions की वज़े से हो सकता है कि patient के अंदर हम incisions लगाएं और patient के अंदर कोई blood clotting का disorder था प्रिवेंट करने के लिए हीना को एससे सबसे पहले हमें ब्लया को एधो कि प्रोफायल्गी करते हैं साथ की साथ रूल आउट करते हैं कि कोई disorder तो नहीं है ठीक है येसी की ली बर फंक्शन लीबर इस ओडर कि यंदर काफी इंपोटेंट होती और यह अगर बनती हैं लिफिरिंग का लेवल काम नहीं हुआ और गलोटने क्लोटने कि लिवर काम नहीं कारा है ठीक है कोई भी क्लोटिंग टेटर की टेपिशिएंस्टी हो Clothing Factor कोई भी Clothing Factor की Deficiency हो तो उस Condition के अंदर क्या हो सकता है कि आपको क्या करना character की Deficiency होगी तो उस Condition के अंदर क्या करना है हो सकता है कि हमें वहाँ पर पता चल जाए अब बगर Blood को Agulatory Study करेंगे तो हमें क्या पता लग जाएगा विए ब्लेट ब्लोटिंग फैक्टर का कोई इंसे डर तो नहीं यह जैसे की इंपॉफिलिया यह सारी कंडिशन्स आपको देखने को मिल सकते हैं तो ब्लेट को एगुलेशन इस्टेटीस में सबसे इंपॉटन्ट जो टेस्ट होते हैं कौन-कौन से होते हैं वह देखते हैं यह आपे लिखे में जो सबसे इंपॉटन्ट टेस्ट वह पॉन-कौन से हैं तो फस्ट वन जो टेस्ट उसकी बाद ओर यह आई एन ना इन इंटरनेशनल नॉर्मलाइस रेश्यो आई एन और गे फूल फॉर्म क्या होती है इंटरनेशनल इंटरनेशनल नॉर्मलाइस्ट आई डिशो इसका ध्यान रखना बहुत जरूरी कि यह क्लोटिंग मेकनिसम वो ठीक से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है ठीक है तो यह है आये नार का मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहूंगा आये ना कि जब भी आपका पेश्चेंट एक वार्फेरीन थेरपी के उपर होता है वार्फेरेन थेरेपी जबभी आपका पेशेंट अगर वार्फेरेन थेरेपी के उपर है χ तो जब वारफेरीन एक अंटि को आपिलेन ट्रग है क्या है इसले हमेद हैं 17 इन ट्रग AT लिसका फिछल्फड है तो जब वारफेरीन थेलेपी के उपर।rivakt TL धा सब्सक्राइब औरली एडिमिनिस्टर कर सकते हैं, जब आपका पेशेंट वारपेरिन टेरती पे होता है, तो वारपेरिन ड्रग ती, उसकी इफेक्टिवनेस को चेक करने के लिए, हमें क्या करना होता है, आपका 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 To monitor the effectiveness of the warfarin therapy I- abrir I- north I-N-R test I-N-R extra test Should be done Warfarin therapy की effectiveness को check करने के लिए कौन सा test करते हैं हम करते हैं I-N-R test तो याद रखने की बात है कि यहाँ पर confusion में हो सकता है क्योंकि अभी दूसरा टेस्ट बताऊंगा वह बताऊंगा मैं आपको इपरिंट से तो यहाँ पर क्या आपको अब उसकी इफेक्टिवनेस को भी चेक करने जरूरी है कि अगर आप इफेक्टिवनेस को चेक नहीं करोगे तो वह सकता है कि जो क्लोटिंग कम करने की जो कैपेसिटी वह इतनी बढ़ जाए कि उसके बाद हम खुद भी कंट्रोल ना कर पाए तो उसको प्रिवेंट करने के यह में क्या करना पड़ेगा हम बार बार हमें आई आई यह ना टेस्ट वह परफॉर्म करवाना पड़ता है तो यह है स्टुडेंट्स इसके बारे नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारे next test के बारो में है next test क्या है है मारा next test है है मारा APTT next test है मारा APTT APTT का मतलब हो गया activated partial thromboplast in time APTT का फिल फर्म क्या हो गया activated partial activated partial thromboplast in Thromboplastin Activated Parcel Thromboplastin Time ये इसकी फुल फॉर्म होती है Activated Parcel Thromboplastin Time ये भी हमें क्या बताता है Coagulation के बारे Inticoagulant है Coagulation Coagulation के बारे में Blood के Coagulation के बारे में हमें ये बताता है बताना चाहूंगा कि जब आपका patient Mostly Monitoring Parent Therapy बाकि तो मैंने बताई दिये कि Blood के अगुलेशन स्टडी ते वो कब परफॉर्म की जाती है लेकिन Mostly Epidity का जो टेस्ट वो कब किया जाता है मैं वो बताना चाह रहा हूँ और वो टेस्ट किया जाता है जब Patient on Hyperion Therapy Patient वो किस पर है आपका patient वो है Hyperion Therapy के उपर जब आपका patient Hyperion Therapy के उपर होता है तो उस condition के अंदर हमें क्या करना पड़ता है APTT test वो करवाना पड़ता है APTT test should be done APTT test वो बताएगा कि Hyperion की जो therapy है उसकी effectiveness बढ़ी है कि नहीं है या कितनी उसकी effective NAS है तो वो APTT test के तुरू हमें पता लगता है ठीक है Hyperion के बारे में बताना चाहूँगा Hyperion Hyperion के अगर मैं आप से बात करूँ तो Hyperion क्या है Anticoaguline Drug है Hyperion के एक Anticoaguline Drug है और यह Anticoaguline Drug होने के वज़े से यह क्या है Do not administer Do not administer orally इसको में orally administer नहीं करना है Hyperion कभी भी orally नहीं दिया जाएगा अगर आप Hyperion को orally देते हो तो जैसे वह स्टमक में जाएगा तो जो HCL है वो उसको denatured कर देता है उसकी effect वो zero कर देता है मतलब कहने का मतलब यह है कि जैसे आप Hyperion को स्टमक में बेज़ोगे जो HCL presenter स्टमक के अंदर वो उसको क्या कर देता है जीरो कर देता है ठीक है Do not इसके आती प्रिफिल्ड सीरीन जाती है प्रिफिल्ड सीरीन जाती है Hyperion की क्या होती है इसका सब क्योटेनियस तोट रहे गाइसका सब क्योटेनियस रूट रहता है सब क्योटेनियस रूट के तुरू गया कर दी जाती है Hyperion है वो सबसे ज्यादे एड़मिनिस्टर किया जाता है नहीं होब आप लोगों को समझ में आ रहा होगा ठीक है फेरीन वह एड़ेश्य किया जाता है तो जब भी आप हीपेरीन दे रहे हो तो हीपेरीन दे रहे हो तो एपीडिटी की जो नौर्मल वैल्यू है वो कितनी है 28 से 40 से किड्ड वोनिटर प्यों मोणिटर तेय स्थ मोणिट्र क्यों करना अब इसका स्थी और कपी स्थी नर्मल वैलियों कितने है आठाइस से चालिस रीजा बताई नडा अठाइस से 4 lea booster के नोर्मल है तो 28 से 40 सेकंड जिसकी नोर्मल है अब आप पेशंड को अगर आप की पेरिन एडिमिनिस्टर कर रहो खया है है यह ट्रीासण टकी पेरिन एडिमिनिस्टर करोगे तो यह जो जो 40 सेकेंड़ वाली जो value है, वो 3 टाइम इंक्रीज, जो APTT की value है, APTT है, वो 3 टाइम इंठ्रीज हो जाता, 3 टाइम इंक्रीज होने का मतले है, कि उसकी जो value है, जो 80 से 90 सेकेंड्स तक, अगर iberian therapy चल रही है, उस time पे अगर उसकी 80 से 90 सेकेंड्स तक आ रही है, तो नोर्मल है, it should be normal consider normal क्योंकि आपी पेरिंटेरपी दे रहे हो पिशिंट को एंटी को आपको दे रहे हो तो जो एपीडिटी की वैली हो तो इंक्रीज होगी बट, more than 90 more than 90 second अगर 90 से ज्यादा एपीडिटी की वैली चली गई है तो it should be danger it could be danger, not shoot increase more than if increase more than 90 seconds more than 90 seconds it could be dangerous it could be dangerous यह delgerious हो सकती है इस समय आप लोगों को क्या करना पड़ेगा bleeding precautions अब वो increase करने पड़ेगे patient का जो इपेरिंट हेरेपी उसको temple taper करके उसको क्या करना पड़ेगा उसको decrease करना पड़ेगा उसको stop करना पड़ेगा अगर आप continuously इपेरिंट therapy देपर देते जाते हो 90 seconds के बाद भी एपिटिटी की value 90 तक 80 to 90 तक पहुंचने के बाद भी अगर आप continuous ली रखते हो तो situation के अंदर आपको देखने को मिल सकता है कि patient के अंदर bleeding disorder होंगे patient है उसकी जो कोई भी cavity तो के अंदर automatic ली प्लेट का क्या होना शुरू हो जाएका bleeding शुरू हो जाएगी और blood का collection होना शुरू हो जाता है तो ये काफी dangerous हो चकता है तो इसको prevent करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा जब भी आप patient को इपेरिंट therapy दे रहे हो thrombin time जब एक load कितनी देर में बनेगा वो time आ रहा है समान लोगी तो तो 11 से सबसे पहले bleeding time देखते हैं bleeding time है 3-7 minute जब भी आपको कोई जोट लगती है तो 3-7 minute तक आपका normal है वो खून बहेगा और इतना अगर 3-7 minute के बाद क्या हो जाएगा 11-15 second के अंदर thrombin time तो होता है 11-15 second और bleeding time होगा 3-7 अब आपका जाएगा clothing time clothing time हो जाएगा आपका 7-14 ठीक है 7-14 minute ठीक है 3-7 minute तक खून बहे सकते है और 7-14 minute के अंदर खून है वो clot होना शुरू हो जाता है तो यह है अपनी coagulation studies के बारे में coagulation studies के लिए सबसे important होते हैं देखो एक तो होता है liver क्योंकि यहाँ पर clotting factors हैं आपके बहुत सारे जो protein होती है जो bloody के coagulation में पर दिए उनका सिंथे साथ की साथ clotting factor इनका बहुत important इन दोरों चीदों को पाफी जादे important role होता है in blood coagulation studies तो यह काफी हमें monitor करके रखने पड़ती हैं आज की class में इतना ही I hope मेज़वारा प्रवाइड की जारी response की class में आपकी nursing officer recruitment एक जामिशी उप्रोपिशन में आपकी हेल्प कर रहे हैं लीव लीव लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक्यों सामच